question number 307 expand 5p minus 3q whole q तो इसको expand करने के लिए इसमें हम apply करेंगे a minus b whole q की identity तो यह होगा यहाँ पे हम इसको compare करेंगे इसके साथ तो यहाँ a के place में यहाँ पे है 5p और b के place में है 3q तो simply हम इसमें put कर देंगे a के place में 5p और b के place में 3q so equal to 5 का q बोधा 125 और 3 का q 27 और इसमें हम पहले first इन तीनों को multiply करेंगे तो यह होगा 45p q into 5p minus 3q और finally हम इसको इस बोध के साथ multiply कर देंगे तो हमारा answer आजाएगा तो पहले हम इसमें 45 को 5 से multiply करेंगे तो यह होगा 225 और p q को p से multiply करने से होगा p square q और फिर हम लास्ट पले टम के साथ multiply करेंगे तो यह होगा plus और 45 थरी जब 1 135 और p q को q से multiply करेंगे तो यह होगा p q square which is the required answer